बिग बॉस के घर का गेम अब पूरी तरह से बदल गया है बुदबार को कोदाम टास्क में विशाल की गुफा में किसी घरवाले ने कोई सामान नहीं रखा इसकी वज़े से वो हर बार गुफा से पहले निकल कर घरवालों की प्लेट तोड़ते रहे जिसके बाद बिग बॉस ने उन्हें कैप्टन सी का दावेदार बना दिया उसके बाद आसिम और अरहान की बीच मुकाबले में अरहान जादा बार गुफा से निकले और प्लेट तोड़ दी चुकि आसिम की गुफा में इतना सारा समान भर दिया गया था इसलिए वो एक बार भी गुफा से नहीं निकल पाए अब कैप्टन सी के जो दावेदार बने हैं वो हैं अरहान, देवुलीना, पारस, माहिरा और विशार इस टास्क का एक और जो सबसे बड़ा असर हुआ वो ये कि इसने सिधार शुकला के गुर्प को पूरी तरह से तोड़ दिया है आने वाले एपसोड में आपको इसका असर देखनों को मिलेगा हिंदुस्तारी भाव आर्थी और शैनास का मन सिधार से पहले ही खटा हो चुका है सिधार्थ और आसिम के बीच भी अब गहरी खाई बन चुकी है आसिम सिधार्थ पर दोश मणेंगे कि उनकी वज़े से वो घर के कैप्टन नहीं बन पाए लेकिन सिधार्थ का गुस्सा इतना बढ़ जाएगा कि दोनों के बीच तकरार हो जाएगी इस तकरार में दोनों के बीच हाता पाई तक की नौवत आ जाएगी सिधार्थ आसिम को धक्का तक देदेंगे उसके बाद आसिम भी उन पर सवार हो जाएगे वहीं कल बिग बॉस में घर में सोने वाले कैप्टन सी के दावोदारों को सजा मिलेगी फिलाल नए एपिसोड में घर का कैप्टन कौन बनेगा उसका पता जल जाएगा अगर आप भी बिग बॉस से जुड़ी सही अपडेट चाहते हैं तो हमारे चनल को सब्सक्राइब करें